बड़ी सफलता नहीं है, लेकिन मेरे जीवन की यह बहुत बड़ी सफलता है, क्योंकि जब मैंने अपना जीवन स्टार्ट किया तो मैं एक मजदूर के रूप में काम किया था, छः सौ रुपया महीना।
इस तरह के कहानी सिर्फ और सिर्फ बिहार में ही देखने को मिलेगा। एक दोस्त ने कैसे अपनी दोस्ती इस कलयुग में दोस्ती का फर्ज निभाया, सुनकर दंग रह जाएंगे आप। भविष्य भूषण कुमार, पिछले दिनों नीतीश कुमार बिहार में नियुक्ति पत्र बांटे, कुछ बिहार पुलिस में भर्ती हुए उनको, और उसी में से एक अररिया जिला के रहने वाले भविष्य भूषण कुमार हैं, जिनको नियुक्ति पत्र मिला, वो दरोगा बन गए हैं। और उनसे ज़्यादा तारीफ होनी चाहिए उनके दोस्त जो सचिवालय में नौकरी करते हैं और इस कलयुग में कृष्ण और सुदामा के जैसे दोस्ती को कायम रखा। उन्होंने न सिर्फ अपने दोस्त के सपने को साकार करवाया, बल्कि आर्थिक, सामाजिक और मानसिक रूप से, यानी हर तरफ से सहयोग किया। संजीत कुमार नाम के एक दोस्त ने, सचिवालय में वो नौकरी करते हैं। असल में ये कहानी वहाँ से शुरू होती है जहाँ बिहार में गरीबी के कारण लोग पढ़ाई छोड़ देते हैं। ऐसी ही घटना घटी एक भविष्य कुमार, भविष्य भूषण कुमार के साथ। गरीबी के कारण पढ़ाई छोड़ना पड़ा, लेकिन उनके अंदर जो पढ़ने की इच्छा थी ना, वो मरा नहीं। दिल्ली गए, दिल्ली के सड़कों पर नौकरी किए, लेकिन उनके अंदर जो इच्छा थी वो उन्होंने जगा कर रखा। वहाँ वो नौकरी किए, लेकिन इसके बावजूद उनके अंदर ये इच्छा रही कि हम पढ़ेंगे। और इसके बाद वो फिर बिहार आए। 2004 में वो गए और पाँच छः साल बाद बिहार आए। और इसी बीच उनका दोस्त से मिलना हुआ और उनके दोस्त ने कहा कि आप बिल्कुल पढ़िए, आपके अंदर कुछ क्षमता है जो आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। उन्होंने ना सिर्फ एक शादीशुदा दोस्त, समझिए, परिवार का खर्च उठाना और पढ़ाई जारी रखना, समाज परिवार के ताने सहना और इसके बावजूद पढ़ाई जारी रखना कितना मुश्किल भरा होगा। लेकिन भविष्य भूषण कुमार ने सबको झेलते हुए आज ये साबित कर दिया कि अगर इच्छा शक्ति है तो कुछ भी किया जा सकता है। उन्होंने अपना संघर्ष भरा जीवन जीते हुए अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए अपने नींद को हराम करके, अपने सारे रिश्तेदारों के जो ताना था उसको इग्नोर करते हुए उन्होंने अपने सपनों को साकार करने के लिए उस दोस्त के उस शब्द को हमेशा याद रखा कि जो इंसान करना चाहता है, जिसके अंदर क्षमता है, जिसके अंदर इच्छा है, वो ज़रूर करता है। यानी कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। उन्होंने कोशिश जारी रखा और रिजल्ट ये आया कि वो बिहार के दरोगा परीक्षा में सफल हुए और नीतीश कुमार के द्वारा उनको नियुक्ति पत्र दिया गया। भविष्य भूषण कुमार। अब ये उन तमाम बिहार के लोगों के लिए ही नहीं, पूरे देश, पूरी दुनिया के लोगों के लिए एक मिसाल पेश कर रहे हैं, जो थोड़ी सी मुसीबत आती है तो अपना पढ़ाई, सबसे पहले अपना पढ़ाई छोड़ देते हैं और इसके बाद ये रोना रोते रहते हैं कि हमें पढ़ने नहीं दिया गया, हमें पढ़ने का मौका नहीं मिला। लेकिन अगर इच्छा शक्ति हो तो पढ़ाई कभी भी पूरा कंप्लीट किया जा सकता है और इस बात को साबित कर दिया भविष्य भूषण कुमार ने। तो जो लोग ये कहते हैं ना कि हमें फलना ने नहीं सहयोग किया, माता ने नहीं किया, पिता ने नहीं किया, भाई ने नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया, उनके लिए सीखना चाहिए। उनके लिए ये भविष्य भूषण कुमार एक एग्जाम्पल हैं कि देख लो कैसे इच्छा शक्ति हो तो आगे बढ़ा जा सकता है और अपनी मंजिल, अपना भविष्य खुद तय किया जा सकता है। अब इस कलयुग में संजीत कुमार जैसे सबको दोस्त तो नहीं मिल सकते हैं, लेकिन इच्छा शक्ति हो तो दोस्त नहीं तो कोई और, लेकिन कोई ना कोई मिल जाता है अगर इच्छा शक्ति हो तब। तो इच्छा शक्ति होनी चाहिए कुछ करने की। और ये सही है कि कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती है।